aalu pyaz k parathehindi शर्मा जी का परिवार बहुत ही खुशहाल परिवार था। वो सभी मिलकर हँसी खुशी बड़े प्यार से रहा करते थे। एक दिन सुबह सुबह,
अरे भाग्यवान, ये पड़ोस में कोई रहना आया है क्या?
हाँ, सुलोचना बहन बता रही थी कि कल ही एक फैमिली शिफ्ट हुई है यहाँ।
पहले वाले लोग तो बहुत खड़ूस थे, पता नहीं ये कैसे होंगे।
तेरी तो किसी से जमती ही नहीं बहू।
इंसानों को परखने की बुरी आदत जो है मुझे। जो भी आता है बगल के घर में रहने, सब तो अपने घर से चुंबक की तरह चिपक जाते हैं।
उसे चिपकना नहीं, मिलनसार स्वभाव कहते हैं।
मुझे पता है माँ जी, आपकी पड़ोसियों का मिलनसार स्वभाव। देखो वो आ गई।
इसकी तो किसी से बनती नहीं। और सुलोचना बहन, कैसे आना हुआ?
अरे वही पड़ोसन के बारे में बताने आई थी। एक जोड़ा आया है रहने, बड़ी सुंदर पड़ोसन है भाई, मानना पड़ेगा। काफी मिलनसार स्वभाव की है। अभी अभी मेरे घर मिठाई का डिब्बा दे के गई। तुम्हारे यहाँ नहीं आई क्या?
नहीं तो।
आंटी जी, आप पर ज्यादा प्यार आ गया होगा ना उसे। उसे भी तो पता चल गया होगा आपके पास मोहल्ले भर की खबर रहती है, इसीलिए आपको खुश करने में लगी है कि आप उसके घर की न्यूज़ ना लीक करो।
बहू, तू अपना फटा स्पीकर बंद कर।
मुझे क्या, मैं चली काम करने, मेरे पास वैसे भी ना इन फिजूल बातों के लिए समय नहीं है। कितनी बड़ बोली है तुम्हारी बहू। चलो भाई, मैं तो जाती हूँ। वहीं पड़ोसन के जाने के बाद कुछ देर बाद नई पड़ोसन कामया वहां आती है।
देखो तो बहू, कौन आया है?
जी आप? मैं आपकी नई पड़ोसन हूँ, कल ही यहाँ रहने आई हूँ। आप सभी के लिए मिठाई लाई हूँ मैं। इसका भी घर में हम सबके चुंबक की तरह चिपकने का विचार लगता है। <laughs> सॉरी बट घर में ना सबको डायबिटीज है, तो मैं तो आपसे मिठाई ले नहीं सकती। अब बच्चों को खिला देना। नहीं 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 नहीं, बच्चों को ज्यादा मिठाई दूँगी तो दांत खराब हो जाएँगे उनके। <laughs> वैसे थैंक यू। हाँ, कितनी अजीब औरत है ये। डायबिटीज है, नमक से थोड़ी ना एलर्जी होगी। वहीं अगले दिन सुबह,
बहू देखना दरवाजे पर कौन है, कब से बेल बजाए जा रहे।
हाँ बाबा, हाँ देख रही हूँ। तुम आज कैसे आना हुआ? अपने हाथ से aalu pyaz k parathehindi बनाकर लाई थी मैं आप सबके लिए। आपने कहा ना कि सबको डायबिटीज है, इसलिए सोचा सबके लिए कुछ हेल्दी ही बनाकर ले आती हूँ। <laughs> थैंक यू बट इससे आगे के बहू कुछ बोलती कि सास नई पड़ोसन को देख लेती है।
कौन है बहू ये?
तभी कामया झट से अंदर आके सास के पैर छूती है। आंटी जी, मेरा नाम कामया है, मैं आपकी नई पड़ोसन हूँ। ये लीजिए aalu pyaz k parathehindi खाइए और बताइए कैसे बने हैं।
अरे वाह बेटा, महक तो बहुत अच्छी आ रही है। जा बहू, कामया के लिए कुछ खाने को लेकर आ। अरे बैठो ना बेटा।
जी आंटी। वहीं बहू मुँह बनाकर वहाँ से चली जाती है और कामया के लिए चाय नाश्ता लेकर आती है। कामया मज़े से बैठकर सास से ढेर सारी बात करती है और चाय नाश्ता करती है।
बेटा ये पराठे तो बहुत स्वादिष्ट है। तुम्हारे अंकल आएँगे ना तो उन्हें भी टेस्ट कराऊँगी।
अरे पर ये तो थोड़े से ही हैं, आप इसे खा लो ना, मैं और बना कर ले आऊँगी कल।
ठीक है बेटा।
तो आंटी अब मैं चलूँ?
आहा, कितनी संस्कारी बच्ची है।
कामया के जाने के बाद।
देख कुछ सीख इससे, कितनी संस्कारी है। आई तो पराठे बना कर लाई, आके पैर छुए और जाते भी। ऐसे होते हैं संस्कार।
उसी को बहू बनाकर लेकर आते ना फिर आप। मैं यहाँ क्या कर रही हूँ?
कराम फूटे मेरे जो तुझे ले आई, बस तुझे कुछ कहना ही बेकार है।
फिर दोनों सास बहू अपने अपने कामों में लग जाती है। वहीं अगली सुबह जब सभी नाश्ता कर रहे थे तभी घर की टिंग टोंग <laughs> डोरबेल बजती है।
देख तो बहू कौन है।
मुझे आप चौकीदार बना दो माँ जी, ये डेली का हो गया है, डेली वो पड़ोसन मुंह उठाकर आ जाती है। तो इतना चिढ़ना क्यों है, कोई और भी तो हो सकता है। अरे वही होगी पक्का।
देखो तो सही बहू कौन है।
तभी बहू दरवाजा खोलती है और पड़ोसन पराठे से भरा डिब्बा लेके घर में घुस जाती है और शर्मा जी और उनकी बीवी के पैर छूती। कैसी है आंटी जी आप?
अरे अच्छी हूँ बेटा।
ये कौन है?
नमस्ते अंकल जी, मैं आपकी नई पड़ोसन हूँ। ये लीजिए, मेरे हाथ के गर्मा गर्म aalu pyaz k parathehindi खाइए। खास आप लोगों के लिए बना कर लाई हूँ मैं। कामया का मिलनसार स्वभाव सबको काफ़ी पसंद आता है। कामया सबको अपने हाथ से प्याज आलू के पराठे परोसती है और सभी उसे बड़े चाव से खाते हैं। वहीं बहू का बनाया नाश्ता ऐसे ही रखा रह जाता है। ये देखकर उसे काफ़ी बुरा लगता है।
वाह बेटा वाह, तेरे हाथ में तो जादू है। बहुत स्वादिष्ट नाश्ता बनाया था तुमने।
थैंक यू अंकल जी। चलो अब मैं चलती हूँ। बाय कामया, पराठे सचमुच बहुत अच्छे थे। <laughs> थैंक यू, बाय. ये देखकर तो बहुत तिल मिला जाती है। क्यों जी, इतने प्यार से आज तक आपने मेरी तारीफ तो नहीं की, और बाय। तुमने भी तो कभी इतने प्यार से इतना स्वादिष्ट खाना बनाकर नहीं खिलाया ना। बाय।
बात तो है बेटा, वैसे कुछ भी बोलो पराठे मस्त थे।
यह तो है, aalu pyaz k parathehindi की बात ही अलग है।
ठीक है, आपसे मैं वही बनाकर खिलाऊंगी आप सबको।
अरे ना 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 बहू, तेरे हाथ के नहीं, कामया के हाथ के। एक ही बार तूने प्याज आलू के पराठे बनाए थे, अच्छी तरह याद है। प्याज इतनी कच्ची थी कि सारा दिन मुँह बदबू मार रहा था।
आप लोगों के लिए ना कुछ करना ही बेकार है। फिर बहू अपने अन्य कामों में लग जाती है। शाम में जब पति ऑफ़िस से घर आ रहा होता है तो उसे रास्ते में कामया मिलती है।
कैसी हैं काम्या जी?
मैं तो बिल्कुल अच्छी हूँ। आप कैसे हैं?
एकदम मस्त। <laughs> और आपके हाथ के पराठे खा के तो और भी मस्त हो गया हूँ मैं। <laughs>
अच्छा ऐसा है तो मैं कल और पराठे बनाकर ले आऊँगी आप लोगों के लिए।
हाँ हाँ ज़रूर। <laughs> मुझे तो इतने पसंद आए पराठे कि मैंने अपने ऑफ़िस वालों को बताया तुम्हारे बारे में। उन्होंने कहा कि भाई हमें भी टेस्ट करना है।
<laughs> तो फिर ठीक है। कल की टिफ़िन आपकी मेरी तरफ़ से।
अब <laughs> thank you thank you.
फिर दोनों हँसते बोलते घर आ जाते हैं। वहीं जब बहू कामया और अपने पति को साथ में घर आया दिखती है तो आग बबूला हो जाती है। लेकिन उसे पता था कि उसका बोलना बेकार है, इसलिए वो कुछ नहीं कहती। अगले दिन कामया सुबह सुबह फिर से नाश्ते के समय ही शर्मा जी के घर पहुँच जाती है और सबको अपने हाथ के पराठे खिलाती है। राहुल जी, ये लीजिए आपका टिफ़िन। आपने कहा था ना इसलिए।
Thank you so much Kamya ji.
उफ़ो, अपनों में no sorry no thank you. क्यों आंटी जी अंकल जी सही कहा ना मैंने?
हाँ हाँ बेटा, बिल्कुल सही कहा तूने।
मैं तो सोचता हूँ कि कितने धन्य होंगे वह माँ बाप जिन्हें तुम जैसी बेटी और बहू मिली।
<laughs> आप इतनी भी ना तारीफ़ करो अंकल जी। फिर कामया वहाँ से चली जाती है। एक बात बताओ, कल तुमने उस चुड़ैल कामया को क्या बोला जो आज तुम्हारा टिफ़िन बनाकर ले आई? क्या चल रहा है आप दोनों के बीच में?
मोहतरमा, आपका दिमाग खराब है। मैंने तो कुछ नहीं बोला। बस मैंने कामया के हाथ के प्याज आलू के पराठों की ऑफ़िस में तारीफ़ कर दी थी तो ऑफ़िस वालों को भी खाने की इच्छा हुई। मैंने कामया से बनाने को कह दिया।
अच्छा जी, मेरे हाथ के खाने की तो कभी ऑफ़िस में तारीफ़ नहीं होती और ना ही आपके ऑफ़िस वालों को मेरे हाथ का खाना हजम होता है।
अरे ऐसा नहीं है।
मुझे मत बताओ, परसों ही घी वाली रोटी वापस लेकर आए थे, ये कहकर कि लकड़ी जैसी है, हलक से नीचे नहीं उतर रही।
तो क्या गलत बोला?
सही भी तो नहीं कहा, घी वाली रोटी कड़क हो ही नहीं सकती। जाओ कामया को ही बोलो बनाने को, खिलाने को।
अरे बाबा इतना गुस्सा मत होना जान। देखो ऑफ़िस के लिए लेट हो रहा हूँ मैं।
ठीक है, जाओ ऑफ़िस, बाय, टेक केयर।
फिर राहुल अपनी बीवी को हक करके ऑफ़िस चला जाता है। अब ये कामया का रोज का हो गया था। वो रोज़ाना सुबह सुबह प्याज आलू के पराठे बनाकर ले आती और घर वाले उसके हाथ के पराठे चाव से खाते। वहीं कोई रागिनी के हाथ का बनाया खाना छूता तक नहीं। हर समय बस कामया के हाथ के पराठों की तारीफ़ होती, जिससे अब रागिनी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। ये जब से नई पड़ोसन आई है ना, मेरे घर वालों पर न जाने कौन सा जादू चलाया है कि मेरी कोई अहमियत ही नहीं रह गई। सबको इसके हाथ का खाना पसंद है, कोई मेरे हाथ का खाना सूंघता तक नहीं है। ऐसा ही रातों सबको ये अपने बस में कर लेगी और धीरे धीरे कर भी तो रही है। नहीं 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 नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूँगी। अब तो कुछ करना ही पड़ेगा। जिसके बाद रागिनी कामया के ऊपर नज़र रखने लगती है और उसके पति से भी जान पहचान बनाने लगती है। एक दिन शाम में। हेलो राघव जी, कैसे हैं आप?
जी आप कौन?
अरे हम आपके पड़ोसी हैं, पहचाना नहीं? ये बगल वाले घर में रहती हूँ मैं, जहाँ आपकी बीवी डेली पराठे लेके आती है। <laughs> मेरे पति को तो आपकी बीवी के हाथ के पराठे बहुत पसंद है। इनफैक्ट सबको ही। <laughs>
ओके अच्छा लगा जान के। वैसे बताया था कामया ने।
अच्छा। अब धीरे धीरे रागिनी डेली राघव से बात करने लगती है और उसकी पसंद की डिश पता करती है। वहीं राघव भी अब घर में रागिनी की तारीफ़ करता, जो कामया को बिल्कुल पसंद नहीं आती। फिर एक दिन सुबह सुबह कामया की डोरबेल बजती है। इतनी सुबह कौन आ गया?
रागिनी जी आई होंगी।
वो क्यों?
अरे दरवाज़ा खोलोगी तो पता चलेगा ना।
कामया दरवाज़ा खोलती है और सच में सामने तो रागिनी होती है। हेलो जी, कामया जी, कैसी हो? <laughs> मैंने ना राघव जी का मनपसंद हलवा बनाया है आज। लीजिए ना राघव जी, टेस्ट करके बताइए कैसा बना है।
<laughs> जी जी ज़रूर।
रागिनी, I am sorry, अब मैं समझ गई हूँ कि अब मैं तुम्हारे घर नहीं आऊँगी। अब तुम जाओ यहाँ से। <laughs> और इस तरह रागिनी की थोड़ी सी चालाकी से कामया की अक्कल ठिकाने आ जाती है और फिर वो कभी भी रागिनी के घर प्याज aalu k parathehindi लेकर नहीं जाती।